आपके सामने आज शाइन हंड्रेड सीसी इसकी डिटेल करेंगे। अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें। पहली होंडा की इंडियन बाइक है जो सौ सीसी में निकाली है शाइन। इससे पहले शाइन आ रही थी 125 में, वो अच्छी खासी रेटिंग के साथ चल रही थी और 125 सेगमेंट में सबसे ज़्यादा सेल होने वाली बाइक थी शाइन। उसके बाद अब होंडा ने कदम रख दिए हैं हंड्रेड सी में। इसका कंपटीशन होगा साथ में हीरो की स्प्लेंडर के साथ। तो ये तो है आपके सामने 125। अब देखते हैं कौन सी बाइक बेस्ट है। आप कमेंट करके बताएँ कि आपको हंड्रेड सी सी अच्छी लगती है या 125 सीसी अच्छी लगती है। मैं मेरी ओपिनियन बताऊँ तो मेरे को 125 सीसी अच्छी लगती है। अब इसकी डिटेल की बात करेंगे, इसमें क्या-क्या चेंजमेंट आए हैं हंड्रेड सीसी में 125 सीसी की अलग से। तो वीडियो को करते हैं शुरू। तो सबसे पहले बात करते हैं शाइन हंड्रेड सीसी की। इसके लुक की, ग्राफ्स की बात करें तो कुछ ज़्यादा खास नहीं है। जो होंडा की सी डी वन टेन आती है उसका ही इसको मिक्स करके एक वर्जन बनाया है जिसका नाम रख दिया है शाइन हंड्रेड सीसी। इसमें खाली उन्होंने फ्यूल टैंक को चेंज किया है, कुछ इसके स्टिकर वगैरह को चेंज किया है और इंजन चेंज है ओनली। उसके अलावा सभी चीज़ें सेम ही, बैक से फ्रंट से बाइक सेम दिखाई दे रही है। बाइक देखने में पतली है, जो इसका फ्यूल टैंक है, वाइजर है, वो पतला है। और अगर बात करें पहले वाले शाइन की तो पहले वाले शाइन का एक अपना रुतबा है, वो देखने में जचती है, उसके ग्राफिक्स अच्छे हैं, उसका वाइजर बेस्ट है, इंजन तो है ही ओवरऑल उसका बेस्ट, उसके कहने की कोई ज़रूरत ही नहीं है 125 की। और इसका इंजन है हंड्रेड सीसी का, ये बहुत ही स्मॉल इंजन लगाया है इन्होंने हंड्रेड सीसी के हिसाब से। और ये सामने आपको टायर में कोई चेंजमेंट नहीं है दोनों के। ये इसका इंजन है 125 का। 125 का डिज़ाइन इंडिया में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। अब कर लेते हैं हेडलाइट की बात। सिंपल हेडलाइट मिलती है, डीआरएल नहीं मिलते हैं। और ये जो है अब ये 125 की हेडलाइट में आपको क्रोम फिनिश भी मिलती है, वाइजर के साथ स्टिकर भी मिलते हैं। ये फ्रंट रिम जो दोनों में सेम आ रही है, इसमें ड्रम ब्रेक आते हैं। 125 में आपके डिस्क ब्रेक ऑप्शन भी मिलता है आपको, जो सामने आपको दिखाई दे रहा हो। अब कंसोल मीटर की बात करते हैं। इसका है जो सिंपल है बिल्कुल, और शाइन 125 में कुछ देखने में थोड़ा बहुत लुक एक्स्ट्रा होता है। ये स्विच चीज़ की बात आती है, इसमें पास बटन नहीं मिलता है और किल स्विच नहीं मिलता है सेल्फ साइड की। और अब 125 का दिखाते हैं, इसमें आपको पास बटन मिलता है और इंजन किल स्विच भी मिलता है जो आप सामने दिखाई दे रहा है आपको। अब इसकी सीट की बात कर लेते हैं। सीट काफ़ी छोटी है और पतली है और 125 की सीट चौड़ी आती है और ये लंबाई में भी ज़्यादा आती है। अब टेल लाइट की, टेल लैम्प की बात कर लेते हैं। इसका tail tail lamp C D one ten की तरह ही है और इसका जो साइलेंसर है वो भी एक सिंपल सा दे रखा है। और अगर बात करें 125 की, इसके साइलेंसर में एक लुक अलग है, क्रोम पत्ती के साथ दिखाई दे रहा है आपको और इसका बिल्कुल सिंपल सा दिखाई दे रहा है। तो ओवरऑल ये बात है कि 125, मैं अपनी ओपिनियन बताऊं, मेरे को 125 अच्छी लगी। बाकी जिसको अगर बजट के हिसाब से चाहिए तो ये ठीक है। 125 और सी shine 100 का बीस हज़ार रुपये का अंतर आता है लेने में।